है शॉर्ट वीडियो एडिटर एप्लीकेशन के बारे में। आप सभी को पता है दोस्तों, मैंने एक लास्ट वीडियो बनाया था जिसके ऊपर मैंने आप सभी को बताया था कि राइट टाइम क्या होता है एक एप्लीकेशन बनाने का, ठीक है। और उसके बाद कमेंट्स भी आए थे और हमें काफ़ी कॉल्स आ रहे थे कि भैया अगर हम शॉर्ट वीडियो एक एडिटर एप्लीकेशन बनाते हैं तो उसमें क्या कॉस्ट आएंगे, उसके फीचर्स हमें क्या रखने चाहिए और उसका डेवलपमेंट कॉस्ट अगर हम दे रहे हैं तो उसमें मतलब वो जो डेवलपमेंट कॉस्ट होता है उसको डिवाइड करके पार्ट वाइज बताइए और उसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बनाइए, ठीक है। तो thank you. वैसे मेरे जब भी कमेंट्स और आपके ऐसे क्वेरीज रहती हैं उसके ऊपर मैं वीडियोस हमेशा बनाता हूँ, जो भी आपकी क्वेरीज रहती है ताकि वो मैं सॉल्व कर सकूँ वीडियो के जरिए, ठीक है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों शॉर्ट वीडियो एक यूट्यूब, आप सभी को पता है इस टाइम यूट्यूब शॉर्ट्स बहुत, सिर्फ यूट्यूब शॉर्ट्स नहीं, MX टकाटक शॉर्ट्स हो गया या फिर यूट्यूब शॉर्ट्स हो गया या फिर शॉर्ट वीडियो क्रिएशन वाले जो एप्लीकेशन है, क्रिएटर इतने ज़्यादा हो गए हैं, क्या करोगे। पहले यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जहां पे लोग चैनल बनाते थे, सिर्फ यूट्यूब एक प्लेटफॉर्म था जहां पे क्रिएटर्स रहते थे, लेकिन अभी इतने प्लेटफॉर्म हैं, टिकी है, मौज है, जोश है, ना जाने कितने सारे एप्लीकेशन है, अब कहाँ कहाँ सब अपने अपने अकाउंट बना रहे हो। इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी आजकल शॉर्ट रील्स चल रहे हैं, तो डिमांड बढ़ चुकी है शॉर्ट वीडियो एडिटर्स की, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट तो मैं आपका ये क्वेश्चन क्लियर करूंगा कि क्यों, मतलब why develop short video editor app, आखिर आपको एक शॉर्ट वीडियो एडिटर एप्लीकेशन क्यों डेवलप करना चाहिए। रीजन सिंपल है, कोई ज्यादा हार्ड और टफ नहीं है। सिंपल ये है कि इस टाइम ऐसे एप्लीकेशंस की डिमांड ज्यादा है मार्केट में और ये राइट टाइम है वैसे एप्लीकेशन को अगर आप डेवलप करते हो, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन कम है, ठीक है। अभी आप याद, मतलब आपको याद आएगा, मैं आपको बताऊंगा तो आप सभी को पता है जब व्हाट्सएप ने स्टेटस <clears throat> फीचर्स को लॉन्च किया था, अपने स्टेटस फीचर को लॉन्च किया था उस टाइम, उसके पहले कभी आपने देखा था व्हाट्सएप स्टेटस वाले, अभी जो वीडियो स्टेटस वाले एप्लीकेशंस इतने ज्यादा मार्केट में रन कर रहे हैं लोग, एक्चुअली ना वो ट्रेंड ही वहां से चला था, जो शॉर्ट वीडियोस लोग क्रिएट करने लगे वो ट्रेंड वहां से ही चला था। उसके पहले कोई वीडियो स्टेटस का एप्लीकेशन नहीं हुआ करता था, शायरी क्योट्स के एप्लीकेशन चलते थे, लोग अपनी डीपी पे रखते थे। व्हाट्सएप ने जब वो स्टेटस वाला फीचर लॉन्च किया जहां पे आप 30 सेकंड के वीडियोस डाल सकते हो, फोटोज को डाल सकते हो, 24 घंटे के लिए वहां पे रहेगा, उसके बाद हट जाएगा। उसके बाद वीडियो स्टेटस इतना ज्यादा मतलब एप्लीकेशन बनने लगे, इतना ज्यादा बूम हुआ। उसके बाद में short video editing, short video creation वाला, जैसे टिकटॉक एप्लीकेशन हो गया, शॉर्ट वीडियो यानी एप्लीकेशन का ट्रेंड बहुत ज्यादा चला, म्यूजिकली, टिकटॉक, we go video, ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन उसके बाद ही आए, वीडियो स्टेटस के बाद आए थे, ठीक है। तो उस वीडियो स्टेटस के बाद जब ये शॉर्ट वीडियो आया तो और भी ज्यादा क्रेज बन गया, और जब टिकटॉक बैन हुआ तो जो लोग नहीं भी जानते थे वो भी जान चुके हैं अब शॉर्ट वीडियोस क्या होता है। और यूट्यूब पे तो सभी आजकल अपने शॉर्ट्स क्रिएट कर रहे हैं, यूट्यूब क्योंकि ज्यादा रीच दे रहा है सब यूट्यूब भी, और मोनेटाइजेशन यानी कि आपको पैसा कमाने का मौका भी दे रहा है। तो शॉर्ट शॉर्ट क्रिएटर्स बहुत ज़्यादा हैं एज कंपेयर जो मेरे वीडियोस लॉन्ग वीडियोस रहते हैं, शॉर्ट वीडियोस मेरे नहीं रहते हैं। तो शॉर्ट वीडियो क्रिएटर्स जो हैं बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, इसलिए शॉर्ट वीडियो एडिटिंग की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि यूट्यूब में भी, मतलब यूट्यूब का जो एडिटर है जहां पे आप शॉर्ट वीडियो क्रिएट करते हो, वहां पे ऐसे टूल्स नहीं है अभी। हाँ, हो सकता है कि भविष्य में आएंगे, लेकिन ऐसे एडिटिंग वाले टूल्स नहीं है जहां पे आप इफेक्ट डाल सको, जहां पे आप म्यूजिक डाल के अपने वॉइस को कम अप डाउन कर सको। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हमें शॉर्ट वीडियो एडिटिंग करते समय लगता है। तो इसलिए आपको ये एप्लीकेशन डेवलप करना चाहिए और यह करवाना चाहिए। मैं कभी भी ये नहीं बोलता कि आप मेरे वीडियोस देखने के बाद सिर्फ मुझसे ही एप्लीकेशन बनवाओ। मार्केट में बहुत डेवलपर है, आप पूछो, आपको जहां सही लगता है आप वहां से डेवलप कर सकते हो। हमारे पास आने का रीजन ये रहता है कि हम लोग, हमारा जो कॉस्ट होता है वो एफिशिएंट रहता है, फीजिबल रहता है आप सबके लिए। थोड़ा मतलब ऐसा लगता है कि यस हम इसे अफोर्ड कर सकते हैं ऐसे कॉस्ट को, ठीक है। और एप्लीकेशन बनवाने के बारे मतलब मेरे वीडियोस देखे तो आप लोग मोटिवेट होते हो एप्लीकेशन बनवाने के लिए, ये मैं अच्छे से जानता हूँ। तो आप लोग मुझे भी कॉल करते हो, इंक्वायरीज करने के लिए आप कॉल कर सकते हो, डजेंट मैटर, बट आप और भी डेवलपर से बात करके जरूर इंक्वायरीज कीजिए ताकि आपको ये पता चलेगा एज कंपेयर हम जो फीचर देते हैं अदर आपको क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि अगर आप एक शॉर्ट वीडियो एडिटर एप्लीकेशन बनवाते हो तो उसके अंदर फीचर्स आपको क्या क्या डलवाने चाहिए। ऐसा तो नहीं है ना कि आपने काइन मास्टर जैसा एप्लीकेशन बनवा लिया, काइन मास्टर जैसा एप्लीकेशन बनवाओगे तो कॉस्ट भी बहुत ज्यादा लगेगा, लेकिन उतना कॉस्ट देखिए क्यों अपने पैसे को वेस्ट करना। आप सभी को पता है एक शॉर्ट वीडियो एडिटिंग के लिए क्या चाहिए, ज्यादा से ज्यादा कुछ बेसिक टूल्स चाहिए। वहां पे वीडियो क्रॉप किया जाए, म्यूजिक ऐड किया जाए, म्यूजिक ऐड करते टाइम जो आपने वॉइस को बोला है वो कम ज्यादा कर सको, म्यूजिक का लेवल बढ़ा सको, कम कर सको, इफेक्ट्स डाल सको आप उसके अंदर, ठीक है। उसके बाद में वीडियो को रिवर्स कर सको। ऐसे कुछ 4-5 फीचर्स हैं ये जो मेन रहते हैं जब आप एक शॉर्ट वीडियो एडिटिंग का एप्लीकेशन बनवाते हो। अब ऐसा नहीं, मैंने वीडियोस में बता दिया कि शॉर्ट वीडियो एडिटर एप्लीकेशन बनवाना चाहिए, तो शॉर्ट वीडियो एडिटर के बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो आप डलवा सकते हो जिससे आपका कॉस्ट बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, मतलब नहीं निकलेगा। इन्वेस्टमेंट तो आप कर दोगे लेकिन अर्निंग नहीं कर पाओगे। इसलिए उतना ही आपको फीचर्स डलवाना है स्टार्टिंग में जितना आपका बजट है। बजट के हिसाब से मेन फीचर्स डलवाइए जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं, वो फीचर्स डलवा, क्योंकि उतने फीचर्स डलवाओगे उतने में एटलीस्ट आप यूजर्स को गेन कर पाओगे। आपके एप्लीकेशन पे यूजर्स को आने दो, आने दो। अगर ज्यादा यूजर्स हो रहे हैं तब ज्यादा इन्वेस्टमेंट करो, स्टार्टिंग में ज्यादा इन्वेस्टमेंट करके कोई मतलब ही नहीं बनता है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक फीचर्स थे जो आपको अपने एप्लीकेशन में डलवाने चाहिए। अब बात करते हैं डेवलपमेंट कॉस्ट को लेके। अगर आप एक शॉर्ट वीडियो एडिटर एप्लीकेशन बनवाते हो तो क्या कॉस्ट लगता है ऐसे एप्लीकेशन बनवाने के लिए? दोस्तों मैं आपको कॉस्ट के लिए अगर बात हो रही है तो मैं थोड़ा डिवाइड करके आपको बताऊंगा। सबसे पहली बात तो ये कि यहाँ पे सर्वर वाला टेंशन नहीं रहेगा, ठीक है। तो बेसिक सर्वर भी चलेगा एडमिन पैनल यूजर्स को कंट्रोल करने के लिए, तो सर्वर वाला टेंशन यहाँ पे नहीं है, तो ये सबसे अच्छी बात है। ऐसे एप्लीकेशन बनवाने का सबसे बड़ा फायदा ये है कि आपका जो मंथली सर्वर का पैसा जाता है वो आपका बचेगा, ठीक है। उसके बाद में ऐसे एप्लीकेशन में दो चीज़ें होती है। मैं कॉस्ट ना डायरेक्टली इसलिए नहीं बता रहा हूँ, थोड़ा समझाना चाहता हूँ आपको। कॉस्ट मैं चाहूँ तो डायरेक्टली बता सकता हूँ, 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, वो मतलब ये हो गया फेंकने वाली बात है, कुछ भी बोल रहा है ऐसा, वो वाली बात हो गई।
कॉस्ट मतलब डिपेंड करता है कि आप रिक्वायरमेंट आपकी क्या है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा टूल्स आप उसमें डलवा रहे हो, बहुत ज़्यादा से मेरा मतलब आप काइन मास्टर में आप सभी को पता है, आप उसमें बहुत मतलब ग्रीन स्क्रीन वाला इफेक्ट दे दिया है, ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे इफेक्ट्स दिए हैं, टेक्स्ट का बहुत सारा फंक्शन दिया है उसके अंदर, फिर उसमें एनिमेशंस भी बहुत सारे दिए हुए हैं। अब वो सारे टूल्स डलवाने जाओगे तो दोस्त आपको बहुत ज़्यादा अमाउंट पे करना पड़ेगा। लेकिन जो मैंने टूल्स बताए हैं उतना एक बेसिक फीचर अगर आप अपने एप्लीकेशन में डलवाते हो, तो जो मैंने आपको टूल्स बताए सिर्फ उतना अगर डलवाते हो, क्योंकि आपको स्टार्टिंग मार्केट में एटलीस्ट उतरना है, तो उस हिसाब से आपके एप्लीकेशन का कॉस्ट 19,000 टू 1 लाख और या फिर 1.5 लाख तक के बीच में, 90,000 टू 1.5 लाख तक आप पकड़ के चलो, उसमें सब कुछ कवर हो जाता है, ठीक है। एक आध और फंक्शन आप एक्स्ट्रा बढ़वा भी सकते हो। बहुत कम बजट है तो मिनिमम एटलीस्ट अबाउ 60-70 रखो, उसके नीचे मत आना, ठीक है। फिर वो कोई भी डेवलपर बना के नहीं देगा, क्योंकि एडिटिंग एप्लीकेशन है तो यहाँ पे डेवलपर्स को मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ती है, ठीक है। और अब हम बात करेंगे लास्ट पॉइंट इसका, इसके रेवेन्यू मॉडल को लेके, ठीक है। कॉस्ट आप समझ चुके हैं कॉस्ट कितना लगेगा। अब रेवेन्यू मॉडल जो होता है, अब देखो क्या है कि अगर आप कोई एप्लीकेशन बनवा रहे हो तो ज़रूरी नहीं है कि आप उसके अंदर ऐड के थ्रू पैसा कमाओ। रेवेन्यू मॉडल अगर जब भी मैं बोलता हूँ तो आपके मन में यही आता है कि अगर ऐसे एप्लीकेशंस हैं, क्योंकि ये प्रीमियम एप्लीकेशन है, यहाँ पे प्रीमियम ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। प्रीमियम कर सकते हो, डिपेंड ऑन you कि आप क्या क्या सोचते हो, ठीक है। तो ये ऐसे एप्लीकेशन में ऐड के थ्रू ज़्यादा पैसा कमाया जा सकता है, लेकिन मैं ऐड के थ्रू नहीं बोलूंगा। अगर आप स्टार्टिंग में यूजर्स को अट्रैक्ट करना चाहते हो अपने एप्लीकेशन के ऊपर, तो स्टार्टिंग में यूजर्स को फ्री रखो सारी चीज़ें, बस ऐड भी रखो तो ज़्यादा मत रखो। फर्स्ट रेवेन्यू मॉडल होता है ऐड का, ठीक है। और ऐड से आप इसमें अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो, क्योंकि एडिटिंग एप्लीकेशन जो रहता है यहाँ पे यूजर्स सभी टाइप के होते हैं। अब देखो क्या होता है, कुछ ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो आपके किसी किसी, जैसे आप बिहार यूपी उन स्टेट के लिए बना रहे हो, तो वहाँ के लोगों की मेंटालिटी क्या होती है, वो लोग ज़्यादातर म्यूज़िक देखते हैं और मतलब ज़्यादा एजुकेशन के बारे में वो ज़्यादा नेट पे सर्च नहीं करेंगे। आजकल करने लगे, ऑनलाइन का ज़माना हो चुका है, ऑनलाइन शॉपिंग के बारे में भी वो सर्च नहीं करते हैं, वो ज़्यादातर म्यूज़िक को सर्च करते हैं। तो म्यूज़िक के हिसाब से ऐड आता है तो वो लो सीपीसी वाला रहता है। और अभी अगर आप ऐसे एप्लीकेशन को बनाते हो तो ये सिटी वाइज नहीं, सबके लिए आप बना रहे हो, बड़ा बूढ़ा बच्चा जवान सब इसे यूज़ कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि ऐड थोड़े हाई सीपीसी वाले आते हैं, तो अर्निंग अच्छी हो जाती है, कम ऐड डालो स्टार्टिंग में ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, ठीक है। अब बात करते हैं और कौन कौन से रेवेन्यू मॉडल है इसके अंदर। दूसरा रेवेन्यू मॉडल है पेड चीजें आप रख सकते हो। अब समझ के चलो कि आपने इसमें कुछ टूल्स ऐसे डलवाए हैं जिनका यूज करना ही पड़ेगा लोगों को अपने वीडियोस को और अच्छा दिखाने के लिए, तो उन कुछ टूल्स को आप प्रीमियम रख सकते हो। या तो आप प्रीमियम वन टाइम रखो, या सब्सक्रिप्शन पैक रख दो, ठीक है, या फिर उस टूल को यूज करने के लिए स्पेशल पे करना पड़े उनको कुछ 1 रुपीज 10 रुपीज जो भी आप रखना चाहते हो। टूल्स को जब जब वो यूज करे तब तक उसको कुछ अमाउंट पे करना पड़े। देखो दो चीजें हैं, सब्सक्रिप्शन मॉडल अलग होता है। सब्सक्रिप्शन में क्या होता है कि वो आपका जो टूल है उसको एक महीने के लिए या फिर 1 ईयर के लिए रेंट पे ले रहा है, यानी कि उसको यूज़ करेगा वन, उसके बाद उसको पे करना पड़ेगा मंथली या फिर ईयरली, ठीक है। लेकिन आप ये भी कर सकते हो कि उस टूल को जब वो यूज़ करे तब उसको सम अमाउंट पे करना पड़े, फिर वो चाहे कुछ भी हो सकता है, 1 रुपये, 2 रुपये, 10 रुपये। अब दिन भर में 10 वीडियो बनाता है तो 10 रुपये पे करेगा, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो ये दोनों बड़े स्ट्रॉन्ग मॉडल है, रेवेन्यू मॉडल इसके अंदर, ठीक है। बाकी आप अगर लॉजिक लगाओ तो इसके अंदर बहुत कुछ किया जा सकता है। अगर आपके यूजर ज़्यादा हैं तो आप इसमें ई कॉमर्स की तरह भी आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो, मतलब इसमें शॉपिंग टूल्स भी डाल सकते हो। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं छोटी छोटी जो आप इसमें रेवेन्यू की तरह यूज़ कर सकते हो। खैर रेवेन्यू के लिए अगर आपको ज़्यादा डिटेल में जानना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दो, आप मुझे कॉल कर सकते हो, मेरी टीम आपको इसके बारे में बहुत डिटेल में समझाएगी। और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो, अगर आपके क्वेश्चन का आंसर मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं इस वीडियो में दूँ, I mean दिया है, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर आपको समझ में आया और आंसर आपको ऐसा लग रहा है कि मिल गया है तो। अगर नहीं समझ में आया तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा कि इसके ऊपर पार्ट 2 ज़रूर बनाऊँ, ठीक है। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।